Guys welcome to my channel. आज मैं आपके साथ अपनी easy super yummy chocolate brownie की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ज़्यादा yummy सॉफ्ट एंड फजी बन के रेडी होती है। इसके रिक्वायर्ड इंग्रेडिएंट हम देख लेते हैं। वन कप मैदा half cup powder sugar one third cup milk powder three tablespoon cocoa powder chocolate chunks vanilla essence one bowl curd and one third cup देसी घी। अब मैं डबल बॉयलर मेथड की हेल्प से इस चॉकलेट को देसी घी डालकर मेल्ट कर लूँगी। आप देख सकते हैं कि मैंने इसको डबल बॉयलर के मेथड से मेल्ट कर लिया। विद इन अ टेन मिनट्स मेरी चॉकलेट मेल्ट हो गई है। और अब मैं इसमें अपनी half cup powder sugar add कर दूँगी। हमने थोड़ा ल्यूकवार्म मिक्सचर में ही अपनी पाउडर शुगर को ऐड करना है ताकि वो अच्छे से उसमें डिजोल्व हो जाए। और अब मैं इसमें one third cup milk powder add कर दूँगी। मिल्क पाउडर टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप इसमें डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको स्किप कर दें। अब मैं इसमें one bowl of curd add कर दूँगी और इस पूरे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और सारा मिक्सचर अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये तीनों इंग्रेडिएंट अच्छे से एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाएँगे। अब हम इस स्टेज पर ऐड कर देंगे वनीला एसेंस और बाकी के इंग्रेडिएंट हम इसमें छान कर ले लेंगे। मैदा और three tablespoon cocoa powder and half tablespoon baking powder. इनको अच्छे से छान लेंगे। हमें मिक्सचर को छान कर ही लेना है ताकि अच्छे से एक लम्प फ्री बैटर रेडी हो जाए। और हम इस मिक्सचर को कट एंड फोल्ड मेथड की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें मिक्सचर को विस्क बिल्कुल भी नहीं करना, कट एंड फोल्ड मेथड की हेल्प से ही मिक्स करना है और हमारा पूरा मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अगर आपका मिक्सचर ड्राई है तो आप इसमें वन और टू टेबल स्पून मिल्क के ऐड कर सकते हो, अदरवाइज़ आप मिल्क को स्किप करें। अब देखो हमारा अच्छे से मिक्सचर बनकर रेडी है। मिक्सचर बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। इसका मिक्सचर थोड़ा थिक ही होता है। अब हम एक टिन लेंगे, उसमें बटर पेपर डालकर उसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और अपना बना हुआ बैटर उसके अंदर पोर कर लेंगे। अब मेरा ग्रीस पैन रेडी है। अब मैं उसमें अपना मिक्सचर को पोर कर लूँगी। आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। आपको भी अपने मिक्सचर की, अपने बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसे ही रखनी है और उसको अच्छे से एक साथ लेबल कर लेना है। अब मैं अपने पूरे मिक्सचर को बिल्कुल एक साथ लेबल कर लूँगी और इसको अच्छे से गार्निश कर लूँगी अपने फेवरेट ड्राई फ्रूट के साथ, वॉलनट और चोको चिप्स के साथ। आप इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, आलमंड एंड कैश्यू, जो भी आपको पसंद हो आप इसमें डालकर ऐड कर सकते हैं। अब मैंने इसको अच्छे से गार्निश कर लिया। अब मैं इसको डैप करूँगी जिससे कि जितने भी एयर बबल्स इसमें होंगे वो अच्छे से निकल जाएँ। और अब मैं इसको प्री, अपनी कढ़ाई को प्री हीट कर लूँगी। आपको फाइव मिनट्स के लिए अपने कढ़ाई को प्री हीट करना है, जिसमें नमक डालकर उसको हम प्री हीट कर लेंगे और उसके बाद हम अपना इसमें टिन ऐड कर देंगे और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर थर्टी मिनट्स के लिए हमें इसको बेक करना है। गाइस, हमें इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर बेक करना है, तभी ब्राउनी अच्छे से बनकर आएगी। और थर्टी मिनट्स बाद हम इसमें एक टूथपिक डालकर चेक कर लेंगे कि हमारी ब्राउनी बनी है कि नहीं। अगर हमारी ब्राउनी में, अगर हमारी टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकल कर आई है, इट मीन्स हमारी ब्राउनी बन गई है। अदरवाइज़ आप इसको फाइव मिनट्स के लिए लो फ्लेम पर रख दें और हम इसको ठंडा होने के लिए दस मिनट के लिए रख देंगे और उसके बाद ही इसको डिमोल्ड करेंगे। हमें गरम को बिल्कुल भी डिमोल्ड नहीं करना है, नहीं तो ब्राउनी निकलेगी नहीं, टूट जाएगी और उसमें टिन में ही लगी रह जाएगी। इसको ठंडा होने के बाद डिमोल्ड करें और थर्टी मिनट्स के लिए इसको फ्रिज में सेट होने के लिए रखें। उसके बाद इसके पीसेस को कट करें और कुछ चोको चिप्स डालकर इसकी अच्छे से प्लेटिंग कर लें। अब मैं देखती हूँ मेरी ब्राउनी बिल्कुल ही अच्छे से रेडी हो गई है। आप देख सकते हो कितनी fuzzy super delicious yummy brownie बिना एग के ही बनकर रेडी हो गई है। और अब मैं इसको टेस्ट कर लेती हूँ। इसमें मैंने डाली, इसको मैंने गार्निश करा है आइसक्रीम और चोको चिप्स के साथ। अब बारी है इसकी टेस्टिंग की।
अब आप देख सकते हो ब्राउनी कितनी सॉफ्ट और yummy बनी है। ब्राउनी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड yummy बनकर रेडी हुई है गाइस। आप इसको खा के एकदम अच्छा फील करेंगे और आपको बहुत टेस्टी लगने वाली है। इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएँ आपको रेसिपी कैसी लगी। चॉकलेट फ़ज़ी ब्राउनी बिना एग के बन के रेडी है। अगर आपको अच्छा लगा हो मेरा वीडियो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे चैनल पर बने रहें।